नमस्कार मित्रों, मैं आपका मित्र दीपक तनेजा आप सभी का स्वागत करता हूँ आपके सबसे लोकप्रिय चैनल your Kaal Chakra में। मित्रों, आज आदरणीय उत्तरा दीदी भविष्य कथन में दशा और गोचर का जो महत्व है उसके विषय में बता रही हैं। मैं आप सभी के सहयोग से उनका स्वागत करता हूँ। नमस्कार दीदी, आपका स्वागत है।
नमस्कार नमस्कार दीपक जी। देखिए, जब भी हम ज्योतिष सीखते हैं या किसी किसी को हमारे से कुछ भविष्य के बारे में जानना होता है तो हम यही कहते हैं कि भाई फ्यूचर प्रिडिक्शन हमें चाहिए, कुछ कुछ प्रॉब्लम आ रही है उसके बारे में हम जानना चाहते हैं। तो हमारे ग्रंथों में इस विषय में बहुत कुछ लिखा गया है और महत्वपूर्ण बिंदु भी बताए गए हैं कि हम किस प्रकार से भविष्य कथन करें या फ्यूचर फोरकास्ट करें। जैसे लग्न कैसी है, सबसे पहले उसमें आता है लग्न कैसी है, उस वो चर है, स्थिर है कि द्विस्वभावक है, या फिर अग्नि तत्व की है, जल तत्व की है, वायु तत्व की है या भू तत्व की है, ये महत्वपूर्ण है। इसके बाद हमें ग्रहों का बलाबल देखना होता है कि ग्रह कैसे हैं, उनका बल किस प्रकार का है, कि ग्रह उच्च का है कि नीच का है, कि स्वक्षेत्री है कि स्वग्रही है कि मित्र क्षेत्री है या शत्रु क्षेत्री है। ये उनके प्रमुख प्रमुख जो विशेषताएं ग्रहों का बल वो ये है। इसके अलावा हम फिर उनका दृष्टि संबंध भी देखते हैं ग्रहों का, कि वो आपसी दृष्टि संबंध कितने नजदीक हैं या कितने दूर हैं। इसके अलावा कृष्णमूर्ति जी ने और एक नियम, प्रमुख नियम बताया है कि ग्रह किस नक्षत्र में है ये हमें जरूर देख लेना चाहिए। नक्षत्र स्वामी कहाँ बैठा है और नक्षत्र स्वामी जो है वो किन किन भावों का स्वामी है, उन्हीं भावों से जुड़े हुए फल जो है वो ग्रह हमें प्रदान करता है, जो भी ग्रह जिस नक्षत्र में हो। तो इन सब बातों को यदि हम ठीक से देख लेते हैं तो हमें पता लग जाता है कि व्यक्ति का स्वभाव कैसा रहेगा, जिससे भी हम बात कर रहे हैं या जो हमें हमसे प्रेडिक्शन मांग रहा है, उसका जीवन स्तर कितना उठेगा या कितना नीचे जाएगा, उसका स्वास्थ्य, उसका वैवाहिक जीवन या उसका व्यवसायिक जीवन कैसा रहेगा, और जीवन में उसको कितनी कठिनाइयां आएंगी और वो इन कठिनाइयों से निकल पाएगा या नहीं। तो ये हम जो है कुंडली, ग्रहों की स्थिति द्वारा हम जातक का संपूर्ण विवरण हम इस प्रकार प्राप्त कर सकते हैं। लेकिन एक महत्वपूर्ण बात है कि कब क्या-क्या घटित होगा, कि कौन सा फल हमें कब मिलेगा, ये हम किससे जानें। तो इसके लिए हमें दशा अंतरदशा द्वारा ही ज्ञात किया जा होता है। ये हमें जब तक दशा अंतरदशा पता नहीं लगेगी तब उसके बिना हम नहीं ज्ञात कर सकेंगे। ये हमें दशा और अंतरदशा द्वारा ही प्राप्त होता है या हमें ज्ञात होता है। और इसी कारण से हमारे ज्योतिष शास्त्र में दशाओं को बहुत महत्व दिया गया है। और अनेक तरह की दशाएं भी प्रचलन में आई, जैसे विंशोत्तरी दशा, अष्टोत्तरी दशा, योगिनी दशा। और उत्तर भारत में विशेष रूप से विंशोत्तरी बहुत प्रचलित और सर्वग्राह्य भी है, जिसमें दशा, महादशा जो है मेन महादशा, अंतर्दशा, प्रत्यंतर दशा, सूक्ष्म दशा और प्राण दशा तक गणना की गई है, इतना बारीकी तक मतलब। और हमारा जो जीवन है उसको हम 120 वर्षों का आदर्श मानकर उसमें प्रत्येक ग्रह को अलग-अलग वर्ष दे दिए गए हैं। इनका उल्लेख कुछ पुस्तकों में आता है, लेकिन इसका विवरण हमें बहुत अधिक देखने की आवश्यकता नहीं है। और दशा की गणना के लिए हमें चंद्रमा को लिया गया कि चंद्रमा जन्म के समय चंद्रमा जिस भी नक्षत्र में होता है और जितना वो आगे बढ़ चुका है उसको निकालकर जितना आगे उस नक्षत्र में वो भ्रमण करने वाला है उससे उसकी दशा निकाल ली जाती है और जिस नक्षत्र में होता है उसी नक्षत्र से उसकी दशा शुरू होती है। और बाकी जो दशाएं हैं वो नक्षत्रों की सीक्वेंस के अनुसार होती हैं। जैसे किसी का जन्म केतु के नक्षत्र में है चंद्रमा जन्म के समय, तो केतु का जितना बचा है अंश उसके दशा कैलकुलेट कर लेंगे। और उसके बाद जो नक्षत्रों की सीक्वल है हमारी, केतु के बाद शुक्र का आता है, शुक्र के बाद सूर्य का, फिर चंद्रमा, फिर मंगल, फिर राहु, फिर गुरु, फिर शनि और फिर बुध। इस प्रकार नौ नक्षत्रों की सीक्वेंस रिवाइज होती रहती है, अंतर्दशाओं में भी और प्रत्यंतर दशाओं में भी और महादशाओं में। इस प्रकार जो है हम दशाओं का निर्धारण कर लेते हैं। अब हम देखते हैं कि गोचर का क्या महत्व है। ये तो हमने दशा के बारे में बता दिया। अब गोचर का यदि हम पश्चिमी देशों में देखें तो वो लोग सूर्य से गोचर देखते हैं कि सूर्य से विभिन्न ग्रहों का संबंध किस प्रकार का दृष्टि संबंध है। उसके आधार पर वो देखते हैं, वो उनके यहाँ दशा बिल्कुल प्रचलन में नहीं, दशा अंतर्दशा। लेकिन और भारतवर्ष में जो गोचर देखा जाता है वो हम चंद्रमा को प्रमुख बिंदु मानकर, चंद्रमा को कुंडली में कहा है उसी के आधार पर ग्रहों का जो गोचर है उसको हम देखते हैं, लग्न को हम प्रमुख नहीं मानते। लेकिन ये कृष्णमूर्ति जी ने ही कहा है कि हमें लग्न को अधिक महत्व देना चाहिए। चंद्रमा हमारे मन का तो कारक है, हमारे मन को व्यथित कर सकता है, दुखी कर सकता है ग्रहों के गोचर से, लेकिन जो फल मिलेंगे वो लग्न के आधार पर जो जो भाव हैं उसी के आधार पर मिलेंगे। इस तरह से हमें देखा, क्योंकि चंद्रमा से जब हम फलित करते हैं गोचर का तो कई बार वो सही नहीं आता।
तो फलित करने का तरीका जो है हमारे सामने जो प्रस्तुत है, सबसे सरल तरीका यही है कि पहले कुंडली देख ली जाए, उसका स्वभाव, फिर ग्रहों का बलाबल, फिर उसके आधार पर फलित किया जाए और उसको स्पष्ट रूप से समझने के लिए दशा, अंतरदशा, प्रत्यंतर दशा हम देखें और उन ग्रहों का गोचर अवश्य देखें जिनकी दशा, अंतरदशा और प्रत्यंतर दशा चल रही, क्योंकि उनका गोचर सर्वाधिक प्रभावित करता है। जिस ग्रह की, मान लीजिए मेरी राहु की महादशा चल रही है, तो राहु का गोचर मेरी कुंडली में कहाँ चल रहा है उसको हमें जरूर देखना है। इसके बाद मेरी अंतरदशा जैसे शुक्र की है या सूर्य की है, उसका गोचर हम देखें। और प्रत्यंतर किस ग्रह का चल रहा है उसका भी हम गोचर देख लें कि वो हमारी कुंडली में किस जगह चल रहा है, तो हमारा जो फलित है वो अधिक स्पष्ट आएगा और सही आएगा। एक बात और ध्यान दें कि जब कुंडली में हम इस तरह से भविष्य देखें, भविष्य कथन करें, तो लग्न से ही हमें गोचर देखना चाहिए, ना कि चंद्रमा से। एक चीज और है जो मैं आपको बताना चाहती हूँ कि हम किस प्रकार से गोचर को एक और तरीके से हम देख सकते हैं कि जैसे शनि जो है, आपको सबको पता है कि शनि जो है एक राशि में ढाई वर्ष रहता है, तो हमें ऐसे कार्य जिनको होने में समय लगता है, दो ढाई साल लगते हैं, उन कार्यों के लिए शनि का गोचर अवश्य देख लेना चाहिए। जैसे जमीन जायदाद, प्रॉपर्टी, भवन से जुड़े हुए कार्य या निर्माण से जुड़े हुए कार्य। शनि, ऐसे भी शनि जमीन भूमि का कारक है ही सही। और एक वर्ष के भीतर यदि कोई कार्य होने वाले हैं तो उसके लिए हमें गुरु का गोचर देख लेना चाहिए, जैसे विवाह हुआ, संतान हुआ, इन सब का। और एक मास के अंदर पूरे होने वाले कार्यों के लिए सूर्य का गोचर सही रहता है, क्योंकि सूर्य एक राशि में एक माह ही रहता है। और प्रतिदिन का कार्य यदि हमें देखना है तो हमें चंद्रमा का लग्न से गोचर देखना चाहिए कि चंद्रमा मेरा आज कहाँ चल रहा है। और शनि, गुरु या राहु या केतु का गोचर देखते समय हमें ये भी देख लेना चाहिए कि ये किस नक्षत्र में चल रहे हैं, क्योंकि शनि जो है एक एक नक्षत्र में बारह बारह तेरह महीने चलता है और गुरु एक नक्षत्र में लगभग पांच महीने रहता है और राहु केतु लगभग आठ महीने रहता है। तो वो भी हमें देखना आवश्यक है कि जिस नक्षत्र में वो भ्रमण कर रहे हैं उस नक्षत्र का स्वामी कहाँ है। और फिर ये नक्षत्र जो है, नक्षत्र का स्वामी जो है वो कुंडली में किन किन भावों का स्वामी है, वो जातक के लिए शुभ है या अशुभ है, इस प्रकार का फल हमें देखकर प्रिडिक्ट करना चाहिए तो हमें सही फलित मिलेगा, अन्यथा गलत भी हो जाता है। जैसा मैंने पहले भी बताया कि चंद्रमा से इन ग्रहों का संबंध हमें व्यथित कर सकता है, चिंता और परेशानी में डाल सकता है, लेकिन जीवन में जो अच्छे और बुरे अनुभव होते हैं, सफलता या असफलता मिलती है, उसके लिए जो गोचर है उसको लग्न से ही देखना चाहिए। जब हम दशा अंतरदशाएं लग्न से ही देखते हैं तो हमें गोचर भी उसी से देखना चाहिए।
कभी कभी ऐसा होता है कि शुभ ग्रह और कारक, शुभ ग्रह शुभ भाव मतलब अच्छे भाव में भ्रमण करते हुए भी हमें खराब फल देते हैं। क्यों? और अकारक भावों में भ्रमण करते हुए भी अच्छे परिणाम दे जाते हैं। ऐसा क्या है? इसका कारण यह है कि ग्रह जो है शुभ भाव में भ्रमण करते हुए भी ऐसे नक्षत्र में भ्रमण करता है जिस नक्षत्र का स्वामी अकारक भावों का स्वामी होता है, तो हमें अच्छे परिणाम नहीं मिलते। और कभी-कभी अशुभ भाव में भ्रमण करते हुए भी वो अच्छे नक्षत्र में चलता है तो हमें अच्छे परिणाम मिलते हैं। आप देखिए कि तुला लग्न वालों के लिए जब कोई भी ग्रह अष्टम भाव में भ्रमण करता है तो अष्टम भाव में वृषभ राशि रहती है जिसमें सूर्य, चंद्र और मंगल तीन नक्षत्र हैं। तो इनमें नक्षत्रों में भ्रमण करते हुए उनके लिए सूर्य भी लाभ लाभ भाव का स्वामी होता है, चंद्रमा दशम भाव का स्वामी होता है और मंगल धनेश और सप्तमेश होता है। तो अष्टम भाव में भ्रमण करते हुए भी वो अच्छे फल दे जाते हैं। और कभी-कभी गलत अच्छे भावों में, पंचम में, दशम में भ्रमण करते हुए भी नक्षत्र शुभ नहीं है तो गलत परिणाम मिलने चाहिए। जैसे हम देखते हैं कि कोई भी निर्णय हम लेते हैं तो उसके लिए हम सेकंड ओपिनियन जरूर ले लेते हैं। जैसे हम डॉक्टर के पास ही गए तो एक डॉक्टर से मिले, हमको संतोष नहीं हुआ तो हम किसी दूसरे डॉक्टर के पास भी मिल लिए और उसने उसी प्रकार के हमें फलित दिए, प्रेडिक्शन दिए या डायग्नोसिस किए, तो हम निसंकोच रूप से उसका परामर्श मान लेते हैं। इसी प्रकार ज्योतिष में भी सबसे पहले हम दशाएं, अंतरदशाएं, प्रत्यंतर दशाएं देखें और फिर जिस प्रकार का भी हमारा कार्य है उसके हिसाब से उस ग्रह का गोचर हम अवश्य देख लें, है ना। जैसे शनि जमीन जायदाद से जुड़े कार्यों के लिए मैंने आपको बताया शनि का या मंगल का गोचर देख लें। विवाह संबंधी कार्यों के लिए हम गुरु, संतान के लिए भी हम गुरु का दे सकते हैं। तो हमें कुल मिलाकर ये चीज का ध्यान रखना चाहिए कि हमारा फलित यदि सटीक हो, हम चाहते हैं कि हमारा फल सही हो, तो उसके लिए हमें प्रत्येक ग्रह का सूक्ष्मता से अध्ययन करना चाहिए और निम्न बिंदुओं को जरूर ध्यान में रखना चाहिए। ये बिंदु है कि ग्रह कहाँ स्थित है, मतलब किस भाव में स्थित है, नंबर वन। नंबर टू है कि वो किन किन भावों का स्वामी है। नंबर थ्री है कि वो किस ग्रह के नक्षत्र में है। नंबर फोर है कि नक्षत्र स्वामी कहाँ स्थित है। और नंबर पांच कि नक्षत्र स्वामी किन किन भावों का स्वामी है। ये अगर हमने पांच बिंदु चेक कर लिए और उसके आधार पर हमने देख लिया और दशा अंतर्दशा को देखते हुए हमने फलित किया तो हमारा फलित सही आएगा। आप सभी जानते हैं कि दो तरह के प्रश्न या मतलब जिज्ञासा होती है प्रश्नकर्ता की, कि या तो कोई कोई उसकी प्रश्न होता है या जिज्ञासा होती है जिसका उसको उत्तर देना, प्राप्त करना पड़ता है या माँगता है वो। और या फिर वो ये जानना चाहता है कि इस समय जो मेरा समय चल रहा है, वो दशा अंतरदशा जो चल रही है, वो मुझे क्या क्या परिणाम दे रही है। बस इन दो, इसी तरह से प्रफलित किया जाता है। तो इसके लिए हमें कुल मिलाकर ये ध्यान रखना चाहिए कि हमें ना तो दशा अंतरदशा को उपेक्षित करें या उसकी उपेक्षा करें और ना ही गोचर की उपेक्षा करें। क्योंकि हमने अक्सर देखा है कि बहुत से लोग दशा अंतरदशा की तरफ़ जाते ही नहीं है, सीधा गोचर पर लाकर फलित करते उसमें आधा फलित होने कि गोचर आपकी शादी का समय बता रहा है कि गुरु का गोचर यहाँ आएगा, लेकिन उसकी शादी का समय नहीं चल रहा है, दशा अंतरदशा में वो नहीं है, उसकी शादी नहीं होगी। आपने भी देखा होगा और हमने महसूस भी किया है। तो हमें दोनों को समान रूप से देखते हुए, दशाओं को भी, अंतरदशाओं को भी और गोचर को भी देखते हुए तब हमें फलित करना चाहिए। यदि ऐसा हम करेंगे तो हमारे फलित गलत नहीं होंगे।
बहुत बढ़िया, सटीक, एकदम सही जानकारी। दीदी, मैं जहाँ तक अपना मैं पढ़ा हूँ, समझा हूँ, देखा है, हम हम प्रोग्रेशन यूज करते हैं और मेरे ख्याल से वेस्टर्न वर्ल्ड में भी प्रोग्रेशन का काफी महत्व है।
प्रोग्रेशन यूज़ करते हैं, बिल्कुल बिल्कुल।
और वैदिक में भी मैंने पीछे कुछ चीजों में पढ़ा है कि प्रोग्रेशन होता था और उसका उपयोग बाद में बंद हो गया या सही तरीके की जानकारियाँ ना होने के कारण उसको सही तरीके से लोग उपयोग नहीं कर पाते हैं।
हम्म। जी जी।
तो उससे भी काफी चीजें जो है एक्यूरेट निकल आती हैं,
जी हाँ बिल्कुल। प्रोग्रेशन भी का भी अपना महत्व है।
बहुत अच्छे से निकल आती है। स्ट्रेंथ ऑफ द प्लेनेट जो है बदलती है, वो प्रोग्रेशन से हमें समझ में आता है कि कब कैसे planets की, कभी बचपन में वो बहुत वीक था तो बाद में वो ठीक हो गया, तो क्यों रिजल्ट बदले, वो प्रोग्रेशन हमें बता।
बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल।
तो वो बहुत अच्छे से हम सीख, उसमें हमने अभ्यास किया तो और हमारा बहुत एक्यूरेट रिजल्ट निकलता है। बाकी आपने जो बताया वो एक एक शब्द जो है वो बिल्कुल इतना महत्वपूर्ण है और मेरे ख्याल से जितने भी विद्यार्थी वर्ग के लोग हैं उनके लिए तो ये सीखने के लिए बहुत ही बढ़िया वीडियो।
और मैं ये कहना चाहती हूँ कि कम से कम प्रोग्रेशन को चलो आप नहीं सीखना चाहते या नहीं सीखते तो कम से कम दशा अंतर दशा तो ज़रूर देखें, और गोचर तो सर्वविदित रहता है। इन दो को तो देख ही लें, प्रोग्रेशन सीखकर उसको भी प्रयोग में लाएँ तो बहुत अच्छा है, और नहीं तो इन दो को तो कम से कम शामिल करें अपने फलित, तो आपके फलित सही आएँगे।
बिल्कुल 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 आपने सही बताया कि अच्छा ज्योतिष होने के लिए जो एक दशा अंतरदशा को देखना और साथ में उसका गोचर का समावेश सही तरीके से करना आना चाहिए, तो वो एक अच्छा ज्योतिष बनता है। आदरणीय उत्तरा दीदी शिक्षा एवं कंसल्टेंसी दोनों सर्विसेज देती हैं और आप उनका मोबाइल नंबर यहाँ नोट कर सकते हैं और आप डायरेक्टली अप्रोच कर सकते हैं। इसी के साथ आज के लिए बस इतना ही। नमस्कार, धन्यवाद।
हाँ, और ये जो नियम है मैंने अपने अनुभव से बताए हैं कि हमने किस तरह से हम प्रेडिक्शन करते हैं।
ठीक है दीदी, नियम गलत है ही नहीं। मेरे ख्याल से सभी जितने भी ज्योतिष में अच्छा काम कर रहे हैं उन सभी के यही नियमों का पालन करने का अभ्यास मिलेगा।
जी हाँ, बिल्कुल करते होंगे, तभी उनके प्रेडिक्शन सही आते हैं।
जी।